नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मिथुन और आप देखना शुरू कर चुके हैं Back To Book, जहां पे मैं जो करंट का सीरीज चल रहा था उस सीरीज का आज पार्ट 20 लेके आया हूं। इससे पहले जो है पार्ट 19 तक ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है। यदि उस वीडियो को आप लोग नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट से जाके वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए, पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि यूनेस्को द्वारा भारत के किस शहर को रेसिलिएंट श्रेणी में net Explo smart city award से सम्मानित किया है। ठीक है, यानी पूछा गया है कि भारत के किस शहर को यूनेस्को द्वारा रेसिलिएंट श्रेणी में net Explo smart city award मिला है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सूरत को जो है वो यूनेस्को द्वारा रेसिलिएंट श्रेणी में नेट एक्सप्लो अवार्ड सिटी से सम्मानित, नेट एक्सप्लो स्मार्ट सिटी से सम्मानित किया गया है। ठीक है, अब देखिए यह अवार्ड जो था इसको 10 अलग-अलग क्षेत्रों में दिया जाता था, जिसमें एक स-, एक क्षेत्र था रेसिलिएंट श्रेणी, और इस क्षेत्र में जो है वो सूरत को मिला है। और सूरत जो है यह पुरस्कार पाने वाला दुनिया का अकेला शहर बना है। ठीक है, रेसिलिएंट श्रेणी में। अब सूरत की बात है तो देखिए सूरत को clean city, green city, diamond city, textile city भी बोला जाता है, और अब इसको जो है रेसिलिएंट सिटी भी बोला जाएगा। ठीक है, और एक सूरत से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि जो स्वच्छता सर्वेक्षण आया था उसमें इंदौर पहले स्थान पे था और सूरत जो था उसमें दूसरे स्थान पे था। आप लोग उसको भी याद रखें, वो क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे यूनेस्को की बात थी तो यूनेस्को का जो फुल फॉर्म होता है वो कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसका फुल फॉर्म होगा United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. ठीक है, और इसकी स्थापना जो है वो 1945 में किया गया था और इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में, यानी फ्रांस में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस राज्य ने गरिमा नामक योजना की शुरुआत की है। तो गरिमा नामक योजना की शुरुआत जो है वो उड़ीसा में किया गया था, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। ठीक है, अब देखिए गरिमा नामक योजना का क्या लक्ष्य था, तो इस योजना के तहत उद्देश्य, इसका उद्देश्य था कि हेल्थ वर्कर की आर्थिक सुरक्षा और सामाजिक प्रतिष्ठा सुनिश्चित करना, इस, इस योजना का जो था वो मुख्य लक्ष्य था। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे उड़ीसा की बात है तो उड़ीसा में वर्चुअल पुलिस स्टेशन की स्थापना की गई थी। उड़ीसा में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन किया गया था उड़ीसा के भुवनेश्वर में। उड़ीसा के सीएम जो कि नवीन पटनायक हैं उनको पेटा द्वारा हीरो टू एनिमल से सम्मानित किया गया था। उड़ीसा में मो जीवन कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। उड़ीसा में उत्कल दिवस मनाया जाता है। उड़ीसा द्वारा वंदे उत्कल जननी को उड़ीसा के राजगान का दर्जा।
उड़ीसा में छात्रावासों के लिए आईएसओ प्रमाण पत्र पाने वाला पहला राज्य बना उड़ीसा। और राज पर्व या रजा पर्व जो है वो, वो नामक उड़ीसा में मनाया जाता है। तो इतना सारा क्वेश्चन जो था वो उड़ीसा से रिलेटेड था। और मैं जब भी क्वेश्चन को बताता हूँ तो हम बार बार आप लोगों को बोलता हूँ कि आप जब भी कोई क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो उससे रिलेटेड दूसरे क्वेश्चन को लिंक करके पढ़ने की हैबिट बनाइए। तो देखिए मैं यहाँ पे जितना सारा पॉइंट में क्वेश्चन बताया हूँ आपको, तो सारा जो है मैं इसको डिटेल में पिछला वीडियो में बता चुका हूँ। इसलिए मैं इस बात को भी बार बार बोलता हूँ कि आप जब भी कोई वीडियो देखते हैं, जैसे आज पार्ट 20 आप अगर देख रहे हैं पहली बार, तो आप पार्ट 1 से देखने का स्टार्ट कीजिए। अगर आप पार्ट 1 से देख लेते हैं तो इतना सारा क्वेश्चन जो है अभी आपको ज़्यादा हार्ड लग रहा होगा, लेकिन यदि आप पार्ट 1 से पूरा वीडियो देखते हैं तो आपको ये सारा क्वेश्चन जो है वो याद करने का ज़रूरत नहीं होगा। आप सिर्फ वीडियो अगर देख लीजिएगा तो आपको अपने आप याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस राज्य सरकार ने ने सीएम महिला उत्कर्ष योजना शुरू किया है। तो किस राज्य सरकार ने सीएम महिला उत्कर्ष योजना की शुरुआत की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, यानी गुजरात सरकार द्वारा सीएम महिला उत्कर्ष योजना की शुरुआत की गई थी, ठीक है। अब देखिए सीएम महिला उत्कर्ष योजना, तो इस योजना का लक्ष्य था कि इसके तहत महिलाओं को बिना ब्याज के ऋण दिया जाएगा, ठीक है, यानी गुजरात सरकार द्वारा सीएम महिला उत्कर्ष योजना को लाया गया था और इस योजना का लक्ष्य रखा गया था कि महिलाओं के समूह होगा जिसमें 10-10 महिलाओं का समूह बनाया जाएगा और उसमें जो है महिलाओं को बिना ब्याज के उनको ऋण दिया जाएगा। तो गुजरात की बात थी, तो चलिए यहाँ पे देखते हैं हम लोग गुजरात से रिलेटेड क्वेश्चन। गुजरात में सुजलम सफलम जल संचय योजना का आयोजन किया गया था। गुजरात की पुलिस भारत की पहली पुलिस है जिसको टेजर गन से लैस किया गया है। अब ये टेजर गन क्या होता है तो इसके लिए आपको मेरा पुराना वीडियो देख लें, वहाँ पे आपको इसके बारे में डिटेल में मिल जाएगा। अब देखिए जल दक्षता में जो है गुजरात शीर्ष पे था। दुनिया का सबसे बड़ा टायर म्यूजियम जो है वो गुजरात में बनाया जा रहा है। सोलर रूफटॉप के रूफटॉप के मामले में गुजरात पहले स्थान पे था और इसमें महाराष्ट्र जो था वो दूसरे स्थान पे था। विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम जो है गुजरात के अहमदाबाद में बनाया गया है। हरनी पुलिस स्टेशन जो कि गुजरात के वडोदरा में है, इसको देश का पहला ग्रीन पुलिस स्टेशन घोषित किया गया है। खाद्य सुरक्षा सूचकांक में जो है गुजरात शीर्ष पे था। किसान सूर्योदय योजना की शुरुआत गुजरात में की गई थी और उम्बाड़े आंगनबाड़ी नामक पहल की शुरुआत भी गुजरात में की गई थी। तो इतना सारा क्वेश्चन जो था वो गुजरात से रिलेटेड था और मैं इसको प्रीवियस वीडियो में डिटेल में बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस राज्य में अन्न उत्सव का उद्घाटन किया गया था? तो अन्न उत्सव का उद्घाटन जो है वो मध्य प्रदेश में किया गया था, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब चलिए यहाँ पे मध्य प्रदेश की बात है तो देखिए मध्य प्रदेश में थैंक्स मम नामक वृक्षारोपण कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी।
मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चरण पादुका पहल की शुरुआत की गई थी। मध्य प्रदेश में जीवन शक्ति योजना की शुरुआत की गई थी और मैं इसको बहुत बार आप लोगों को लगभग सभी वीडियो में एक एक बार बता रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि NTPC में अभी तक इस क्वेश्चन को नहीं पूछा गया है तो आने वाले एग्जाम में इसको ज़रूर पूछा जाएगा, ठीक है। और ये जीवन शक्ति योजना होता क्या है तो इसके बारे में मैं डिटेल में प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। अगला था कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु का योजना का जो शुरुआत किया था वो मध्य प्रदेश द्वारा। सबसे खराब शिशु मृत्यु दर जो है मध्य प्रदेश में है। एफआईआर आपके द्वार योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश में की गई थी। जीवन अमृत योजना की शुरुआत भी मध्य प्रदेश में की गई थी। मध्य प्रदेश पुलिस द्वारा कर्मवीर पुरस्कार का शुरुआत किया गया था। संजीवनी वाहन की शुरुआत मध्य प्रदेश में की गई थी। दिव्यांग आंगनबाड़ी कर्मी को कोरोना योद्धा का दर्जा दिया गया था मध्य प्रदेश में। एक मास्क अनेक जिंदगी नामक अभियान की शुरुआत की गई थी। स्वच्छता कैफे का उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो स्वच्छता कैफे का उद्घाटन जो है वो हिमाचल प्रदेश में किया गया था, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, ठीक है। और ये जैसे ही आप कैफे सुने तो कैफे से रिलेटेड एक क्वेश्चन और बताए थे हम लोग पिछला वीडियो में कि गार्बेज कैफे की शुरुआत जो है वो छत्तीसगढ़ में की गई थी, ठीक है। तो स्वच्छता कैफे का जो शुरुआत किया गया वो हिमाचल प्रदेश में और गार्बेज कैफे का छत्तीसगढ़ में। अब देखिए हिमाचल प्रदेश की बात है तो हिमाचल प्रदेश में निगाह कार्यक्रम लॉन्च किया गया था और निगाह ऐप जो है वो आंध्र प्रदेश में लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे मैं बार बार बताता हूँ कि आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। अगर निगाह कार्यक्रम पूछा जाए तो हिमाचल प्रदेश होगा और निगाह ऐप पूछा जाए तो आंध्र प्रदेश होगा। फगली उत्सव मनाया जाता है हिमाचल प्रदेश में। हींग की खेती करने वाला पहला राज्य बना हिमाचल प्रदेश। नई शिक्षा नीति लागू करने में हिमाचल प्रदेश पहला हुआ। पीएम ग्रामीण सड़क योजना के कार्यान्वयन में पहला जिला जो है मंडी हिमाचल प्रदेश का, इसको पहला स्थान मिला है। नादौन पुलिस थाना देश का सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाना घोषित किया गया है। संस्कृत को दूसरी राजभाषा का दर्जा दिया गया है। विश्व की सबसे ऊंचा पोलिंग स्टेशन जो है वो हिमाचल प्रदेश में है। अब प्लास्टिक फ्री हिमाचल प्रदेश के ब्रांड एम्बेसडर जो है वो खली को बनाया गया है और पंचवटी योजना की शुरुआत जो है वो हिमाचल प्रदेश में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किसे यूरो यूरोमनी द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यूरोमनी द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से आदित्य पुरी को सम्मानित किया गया है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब देखिए आदित्य पुरी है तो आदित्य पुरी जो है वो H D F C bank के H D F C bank के जो है प्रबंध निदेशक हैं और इन्हें यह अवार्ड जो है वो भारत में एक विश्व स्तरीय बैंक के निर्माण के लिए दिया गया है। देखिए ये है आदित्य पुरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस जो है वो 16 सितंबर को मनाया जाता है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि नाइन stacks के ब्रांड एंबेसडर कौन बने हैं? तो नाइन stacks के ब्रांड एंबेसडर जो है वो सुरेश रैना बने हैं, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। यहाँ पे दो जगह सुरेश रैना हो गया है, यानी इसका राइट आंसर है सुरेश रैना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस राज्य ने कोरोना विजय रथ शुरू किया था? तो कोरोना विजय रथ की शुरुआत जो है वो छत्तीसगढ़ में की गई थी, यानी इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए इस कोरोना विजय रथ का क्या काम था, तो इसके तहत जो है लोगों को कोरोना वायरस के बारे में जानकारी पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया था छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा, ठीक है। अब देखिए छत्तीसगढ़ की बात थी तो छत्तीसगढ़ में सी घाट पोर्टल लॉन्च किया गया था। छत्तीसगढ़ में गोधन न्याय योजना की शुरुआत की गई थी। राजीव गांधी किसान न्याय योजना की शुरुआत छत्तीसगढ़ में की गई थी। देश का पहला गार्बेज कैफे, अभी मैं पिछला क्वेश्चन में बताया कि वहाँ स्वच्छता कैफे था और ये गार्बेज कैफे छत्तीसगढ़ में बनाया गया है। छत्तीसगढ़ का बीजापुर जिला को नीति आयोग के आकांक्षी जिला में रैंक के रैंकिंग में पहला स्थान मिला है। वन मितान योजना की शुरुआत छत्तीसगढ़ में की गई थी। पहला राज्य स्तरीय ई लोक अदालत का शुरुआत छत्तीसगढ़ में किया गया था। पढ़ाई तुहार द्वार योजना का शुरुआत जो है छत्तीसगढ़ में किया गया था। और इंदिरा वन मितान योजना का शुरुआत जो है वो छत्तीसगढ़ में किया गया था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किसे 2020 डेटन साहित्य शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो 2020 डेटन साहित्यिक शांति पुरस्कार से मार्गरेट एटवुड को सम्मानित किया गया है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और इनको यह पुरस्कार जो है शांति, सामाजिक न्याय और वैश्विक समझ के लिए दिया गया है, ठीक है। अब देखिए ये है मार्गरेट एटवुड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस किस यहाँ पे किसे हो जाएगा, तो उदित सिंघल को चुना गया है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब देखिए उदित सिंघल को जो है सतत विकास लक्ष्य के 2020 क्लास ऑफ 17 यंग लीडर्स की सूची में इनको चुना गया है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि वेनिस अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस मराठी फिल्म को सर्वश्रेष्ठ पात्र कथा पुरस्कार जीता है? तो वेनिस अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में द डिसी डिसिपल फिल्म को सर्वश्रेष्ठ पाठ कथा पुरस्कार जीता है, ठीक है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस जो है वो 21 सितंबर को मनाया जाता है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि पीएम मोदी ने घर तक फाइबर योजना का शुभारंभ कहाँ से किया था? तो पीएम मोदी द्वारा घर तक फाइबर योजना की शुरुआत जो है वो बिहार से किया गया था, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि भारत ने किस देश के साथ मिलकर पहली सीधी कार्गो फेरी सेवा शुरू की गई है? तो पहली सीधी कार्गो फेरी सेवा जो है मालदीव के साथ शुरू की गई है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि चिकित्सा शिक्षा के लिए आईजी नोबेल पुरस्कार 2020 किसने जीता है? तो चिकित्सा सेवा के लिए आईजी नोबेल पुरस्कार 2020 जो है वो भारत के प्रधानमंत्री यानी नरेंद्र मोदी जीते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब देखिए इनको यह पुरस्कार क्यों दिया गया? तो इनको कोविड नाइन्टीन महामारी के जरिए दुनिया को सीख देने में, में अब अहम भूमिका निभाने के कारण इनको आईजी नोबेल पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। ठीक है, अब एक बात इसमें और इम्पोर्टेंट है कि यह जो है भारत के दूसरे प्रधानमंत्री बने हैं आईजी नोबेल पुरस्कार पाने वाले। इससे पहले जो है 1998 में अटल बिहारी वाजपेयी को आईजी नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि किस राज्य सरकार ने पहले बायोमेडिकल पार्क की स्थापना की की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी केरल द्वारा पहले बायोमेडिकल पार्क की स्थापना की घोषणा की गई है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि सिटी फॉरेस्ट आनंदवन का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो सिटी फॉरेस्ट आनंदवन का उद्घाटन जो है वो उत्तराखंड में हुआ है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस राज्य की सीएम ने मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, यानी मध्य प्रदेश द्वारा जो है मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना की शुरू करने की घोषणा की गई है। और यह जो था, यह योजना पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तर्ज पर सीएम किसान कल्याण योजना शुरू किया गया है। इसमें जो है साल में किसान को चार हज़ार रुपया दिया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस राज्य सरकार ने मोक्ष कलश योजना 2020 को मंजूरी दी है? तो मोक्ष कलश योजना 2020 को मंजूरी दी है राजस्थान द्वारा, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इस योजना में अपने इसमें लक्ष्य रखा गया था कि जो अपनों की अस्थियों को गंगा में प्रवाहित करने हेतु हरिद्वार जाते हैं तो उनके आने जाने के लिए राजस्थान परिवहन द्वारा उनको निःशुल्क यात्रा का प्रावधान किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है कि टाइम मैगजीन द्वारा जारी विश्व के 100 सबसे असरदार लोगों की लिस्ट में किस एकमात्र भारतीय एक्टर को शामिल किया गया है? इसमें जो है आयुष्मान खुराना को शामिल किया गया है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इसमें भारत के पीएम यानी नरेंद्र मोदी जो है वो दूसरे स्थान पे हैं। कार्यक्रम के क्षेत्रीय एम्बेसडर जो है वो खुशी चिंदालिया बनी है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि भारत की पहली राफेल महिला फाइटर पायलट कौन बनी है? तो भारत की पहली राफेल महिला फाइटर पायलट जो है वो शिवांगी सिंह बनी है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये जो है यूपी के वाराणसी की है।
नेक्स्ट देखिए, देखिए ये हैं शिवांगी सिंह। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया कि अनूठा ट्राम पुस्तकालय कहाँ शुरू किया गया है? तो ट्राम पुस्तकालय की शुरुआत जो है वो कोलकाता में किया गया है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब देखिए कोलकाता की बात है तो मैं सभी वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ, जब भी कोलकाता की बात होती है तो कोलकाता से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोलकाता किस नदी के किनारे बसी है? तो कोलकाता जो है वो हुगली नदी के किनारे बसी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस राज्य सरकार ने गैर संक्रामक रोग की रोकथाम और नियंत्रण के लिए पुरस्कार जीता है? तो गैर संक्रामक रोग की रोकथाम और नियंत्रण के लिए केरल सरकार द्वारा पुरस्कार जीता है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि किस राज्य के कलाकार देव प्रसाद राय ने यूरोप में कला प्रतियोगिता जीता है? तो देव प्रसाद राय जो यूरोप में कला पुरस्कार जीते हैं वो है सिक्किम के हैं, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि ग्लोबल एमबीए रैंकिंग 2020 में टॉप 50 में कितने भारतीय इंस्टीट्यूट को शामिल किया गया है? तो ग्लोबल एमबीए रैंकिंग 2020 में टॉप 50 में दो भारतीय इंस्टीट्यूट को शामिल किया गया है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, एक है I M I I M Ahmedabad और एक है आई I am Bangalore. नहीं देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि ए I F F ने वर्ष के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में किसे चुना है? <coughs> तो वो है गुरप्रीत सिंह और मिडफील्डर संजू, यानी ऑप्शन नंबर सी दोनों। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि <clears throat> किस राज्य ने राज्य की झुग्गी मुक्त बन राज्य को झुग्गी मुक्त बनाने के लिए स्लम अपग्रेडेशन कार्यक्रम शुरू किया है? तो राज्य को झुग्गी मुक्त बनाने के लिए स्लम अपग्रेडेशन कार्यक्रम की शुरुआत जो है वो उड़ीसा द्वारा किया गया है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि 2020-21 के गान सामग्री लता मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी उषा मंगेशकर को। ठीक है, तो ये आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा तो आप वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।